हलो नमस्कार मित्रों आप सभी का यूटूब के सुपर हिंडिया चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आज हम बताएंगे सपने में कच्वा देखने का क्या आर्थ होता है क्या मतलब होता है आने वाले दिनों में क्या संक्यत प्राप्त होता है इस इस पर बात करेंगे सपने में विभीन वस्थाओं में कच्वा को देखा जाता है और विभीन वस्थाओं में कच्वा देखने का फल इस वीडियो में बताएंगे चलिए दोस्तों बात करते हैं सोपनफल के बारी में वैसे तो हिंदू धर में कच्वा को बहुत ही पवित्र हो सुप माना जाता है अनेक प्रकार से कच्वा की वनी आकरतियां प्रियोग में लाई जाती हैं यदि आप सपने में कच्वा देखते हैं कच्विय को इधर उधर जाते हुए यद घास पूस में गोमते हुए या पानी में तेड़ते हुए देखना एक अच्छा सुपना होता है ये सुपना आने वाले दिनों में आपको जो भी कार्य करते हैं उतसे आपको धन प्राप्त होगा या किसी यहनी प्रकार से धन का लाब होने वाला होता है कच्छवा देखने का अच्छे भविस्षी आने का संकेत करता है कि आने वाले दिनों में आप उन्नति को प्राप्त करेंगे और धनकी अधिक मात्रा में ब्रधी होने वाली है तो कच्वा देखना बेहद अच्छा और सुपना होता है कच्वा के छुटे-छुटे वच्चे भी देखते हैं तो भी धनका लाव होना और आपको किसी नए कारे में शुरवात होने की वो संकेत करता है और यदि आप सपने में कच्छुए के को मारते हुए देखते हैं या उसको मार देते हैं तो ये सपना अच्छा नहीं होता है कि आप अपने ही गलतियों से आप अपने जीवन को बरबात करने बाले हैं तो कच्विये को अच्छी वस्ता में देखना अच्छा सुपनफल होता है आपको धन का लाब होता है और जो तिस सास में कच्विये को पकड़ते हुए देखना या किसी भी दसा में कच्विये को पानी में छोड़ते हुए देखना या पानी से पकड़ते देखना अच्छा अच्छी अवस्ता होता है क्योंकि आप अपनी गुद्धी का इस्तेमाल करके धन को प्राप्त करने वाले हैं और यदि सपने में सिर्फ एकी अवस्ता होती है जहां पर कच्छुय को देखना अच्छा नहीं होता है और उस कच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कारी मित्रों